Welcome back to art and culture with Priyanka. तो आज का जो हमारा विषय है वह है लघु चित्रकारी और तकनीक। आज हम लघु चित्रकारी और उसकी तकनीक के बारे में बात करेंगे। तो पहले हम लोग देख लेते हैं कि लघु चित्रकला क्या है। लघु चित्रकला सोलहवीं सदी की शुरुआत से लेकर उन्नीसवीं सदी के मध्य तक फली फूली। इसका इतिहास और विकास करीब 750 ईसा पूर्व माना जाता है, जब पलास की ने भारतीय पूर्वी क्षेत्र पर शासन किया था। सबसे पहले पाल और जैन चित्रकला बना, जिसमें बुद्ध और महावीर स्वामी की धार्मिक शिक्षाएं थीं और साथ ही उनके चित्र भी यहाँ शामिल थे। यह ताड़ के पत्रों पर अंकित होते थे। ताड़ के पत्रों पर इन चित्रों को फिट होने के लिए चित्रों को छोटा बनाया गया था, जिस वजह से इन चित्रों को लघु चित्रकला कहा गया। लगभग 960 ईस्वी में चालुक्य वंश के राजाओं द्वारा इसी तरह के चित्रों को पश्चिमी भारतीय शैली में बनाया गया और पश्चिम पश्चिम से भारत की ओर इसे आयात किया गया। इन चित्रों को की लोकप्रियता बढ़ी और मुगल साम्राज्य में हुमायूं से लेकर अकबर तक चित्रकला में बहुत रुचि थी। चित्रकला की मुगल शैली की उत्पत्ति भारतीय लघु चित्रों से हुई, जो फारसी चित्रकला के पहलुओं को जोड़ती है। मुगल दरबार में यूरोपीय चित्रों से प्रभाव ने इन लघु चित्रों का और विकास किया। मुगल साम्राज्य के पतन के बाद भी राजस्थान के राजपूत राजाओं ने लघु चित्रों और कलाकारों का समर्थन करना जारी रखा। मुगल चित्रकला से प्रभावित होने के बावजूद भी राजस्थानी चित्रकला की अपनी अनूठी ही एक विशेषता थी। शाही जीवन शैली, भगवान श्री कृष्ण और राधा के पौराणिक कथाओं को चित्रित किया गया। लघु चित्रकारी को वासली भी कहा जाता है। यह चित्रकला की उपयुक्त सतह होती थी। अब हम बात करते हैं लघु चित्रकला की तकनीक के बारे में, किस तरह से लघु चित्रकलाओं को बनाया गया। चित्रकला सामग्री के रूप में जो है वहाँ पे ताड़ के पत्ते लिए गए, कागज़, काष्ठ और वस्त्र का उपयोग किया गया। मध्यकाल में चित्रकलाओं का स्वरूप जो था लघु चित्रकारी ही था, जिसे परंपरागत तकनीक से बनाया जाता था। पहले खाके को लाल या काले रंग से स्वतंत्र रूप से बनाया जाता था, फिर उस पर सफ़ेद रंग लगाकर बार-बार उसे जो है चमकाया जाता था ताकि बहिर्रेखा स्पष्ट रूप से दिखाई दे। फिर नई कूची की सहायता से दूसरी बहिर्रेखा बनाई जाती थी और पहले वाले खाके को बिल्कुल स्पष्ट और दृष्टिगोचर कर दिया जाता था। चित्रकलाओं में प्रयुक्त रंग खनिज रंग और गेरुए से बने थे। प्योरी जो कि गाय के मूत्र से निकला गया निकाला गया एक पीला रंग था। बबूल के गोंद और नीम के गोंद का उपयोग जो है रंग को बांधने के लिए किया जाता था। पशु के बाल से कूची बनाई जाती थी, जिसमें गिलहरी के बाल से बनी कूची सर्वश्रेष्ठ होती थी। रंगों में प्राकृतिक रंगों का उपयोग बहुत ही अच्छी तरह से किया गया। कहीं-कहीं स्वर्ण और चांदी के आभूषणों को भी जो है डायरेक्ट यहाँ देखने को मिलता है।
इसके अलावा चित्रों में विभिन्न प्राकृतिक पत्थरों का भी उपयोग किया जाता था, जैसे कि मूंगा, लाजवर्त, हल्दी इत्यादि, जिससे कि प्रत्येक राजा के अपने राजत्व का प्रभाव चित्रों में दिखाई दे। चित्रकला की पश्चिमी वर्णों और तकनीक के प्रभाव के कारण भारतीय चित्रकला की परंपरागत शैली उन्नीसवीं सदी के उत्तरार्ध में अंततः समाप्त हो गई। वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कर दें। Thanks for watching.